Ojaank Toons लेकर आया है मोटिवेशनल स्टोरीज, बड़ी मजेदार। अगर तुम भी मेरे दोस्त बनना चाहते हो तो ओजांग टून्स को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो। I love Ojaank Toons.
दोस्तों, जिंदगी में सच्चा दोस्त उस अनमोल हीरे की तरह होता है जिसकी कीमत को आंकना बहुत मुश्किल होता है। नसीब वाले वो होते हैं जिनको सच्चे दोस्त मिलते हैं, लेकिन ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपनी दोस्ती को संभाल के रखें। आइए इस बात को समझाने के लिए मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ। बड़ी पुरानी बात है। रमेश और घनश्याम दोनों बचपन के गहरे मित्र थे। काफी समय बाद रमेश घनश्याम के घर आया और घनश्याम की बीबी से बोला,
नमस्ते भाभी जी, कैसी हैं? बहुत दिनों के बाद मुलाकात हुई है। आप लोग सब अच्छे ही होंगे। घनश्याम से मेरी फ़ोन पे बात हुई थी, वो घर पे नहीं है। इतने दिनों के बाद मुलाकात हुई है और अभी मुझे कुछ पैसों की ज़रूरत थी, ज़्यादा नहीं पर दस हज़ार रुपये अगर आपके पास हों तो।
ऐसा सुनते ही घनश्याम की बीबी रमेश को वो पैसे दे देती। घनश्याम जब शाम को ऑफिस से घर लौटता, आज तुम्हारा बचपन का दोस्त रमेश आया था, उन्हें दस हजार रुपए की तुरंत आवश्यकता थी। मैंने तुम्हारी अलमारी से रुपए निकालकर उन्हें दे दिए, कहीं लिखना हो तो लिख लेना। घनश्याम अपनी बीबी की बातें सुनकर आश्चर्यचकित हो गया। उसकी आंखें गीली हो गईं। वो अनमना सा हो गया। पत्नी ने देखा।
अरे घनश्याम, क्या बात है? मैंने कुछ गलत तो नहीं किया ना? दरअसल मैं तुम्हें फ़ोन करना चाहती थी, पर वो तुम्हारे बचपन के दोस्त थे, मुझे लगा कहीं उन्हें बुरा ना लग जाए। घनश्याम देखो, अगर मुझसे कोई गलती हो गई है तो मुझे माफ़ कर दो।
गहरी सांस लेते हुए घनश्याम ने कहा, मुझे दुख इस बात का नहीं तुमने मेरे दोस्त को रुपए दे दिए। तुमने बिल्कुल ठीक काम किया, तुमने अपना कर्तव्य निभाया, मुझे इसकी बहुत बहुत खुशी है। मुझे दुख इस बात का है कि मेरा दोस्त तंगी में है, ये मैं कैसे समझ नहीं पाया। उसे दस हजार रुपए की जरूरत आन पड़ी। इतने समय में मैंने उसका हाल चाल भी नहीं पूछा। मैंने कभी ये भी सोचा नहीं कि वो मुश्किल में होगा। हाय, मैं कितना स्वार्थी हूं कि अपने दोस्त की मजबूरी भी नहीं समझ पाया। दोस्तों, जिस दोस्ती में लेन देन का गणित होता है वो केवल नाम की ही दोस्ती होती है।
उसमें अपनत्व तो नहीं होता। हमने किसी का एक काम किया है तो सामने वाला भी हमारा काम करेगा, ऐसी अपेक्षा रखना ये दोस्ती नहीं है। दोस्ती तो दिल के दरवाजे की खामोश घंटी है, वो साइलेंट बेल है जो बजे या ना बजे हमें भीतर से ही इसकी आवाज़ सुन लेनी चाहिए। यही होती है सच्ची दोस्ती। तो अगर आपका भी कोई सच्चा मित्र है तो उसका नाम कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।